नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 5 नवंबर। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में हर तरफ दिखाई दिया Diwali का उल्लास। इंटर परीक्षा के लिए छात्राओं को मिलेगा 4 साल की छूट। Bihar में पेट्रोल हुआ 8 रुपए सस्ता। Bihar के ग्रामीण इलाकों को भी होगा शहरीकरण। Patna डीएम ने छठ घाटों का किया निरीक्षण। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में हर तरफ दिखाई दिया Diwali का हर्षोल्लास। बीते दिन बड़े ही हर्षोल्लास के साथ Diwali का त्योहार मनाया गया। बाजारों से लेकर घर तक जगमगा उठे थे। गांव से लेकर शहर तक लोगों में दीपोत्सव का उत्साह देखने को मिला। Patna, muzaffarpur, Bhagalpur से लेकर सभी जिलों में शाम ढलते ही जगमग दीपों की रोशनी नजर आई। वहीं Diwali को लेकर पुलिस मुख्यालय ने भी सभी जिलों में विशेष सतर्कता बरतने को कहा है। इसके अतिरिक्त त्योहारों के मद्देनजर कई अन्य दिशा निर्देश जिलों के एसएसपी और एसपी को दिए गए हैं। असामाजिक तत्व त्योहारों पर शांति व्यवस्था को भंग करने की फिराक में रहते हैं, ऐसा ना हो इसके लिए रात के समय में भी गश्ती बढ़ा दी गई थी और सक्रिय रहने के साथ ही किसी भी स्थिति से निपटने के लिए तैयार रहने का आदेश दिया गया था। सरकारी बैंकों में 1828 पदों के लिए करे ऑनलाइन आवेदन। सरकारी बैंक में नौकरी की चाह रखने वाले उम्मीदवारों के लिए खुशखबरी। Institute of banking personnel selection यानी कि IBPS ने विभिन्न राष्ट्रीय बैंकों में स्पेशलिस्ट ऑफिसर पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया है। IBPS द्वारा जारी कॉमन रिक्रूटमेंट प्रोसेस विज्ञापन के अनुसार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में विभिन्न विभागों में कुल 1828 पदों पर भर्ती के लिए चयन प्रक्रिया का आयोजन किया जाना है। IT, agriculture, राजभाषा, लॉ, HR, personnel और मार्केटिंग विभाग में घोषित की गई रिक्तियां जिन बैंकों में निकाली गई हैं उनमें Bank of Baroda, Bank of India, Bank of Maharashtra, Canara Bank, Central Bank of India, Indian Bank, Indian Overseas Bank, Punjab National Bank, Punjab एवं सिंध बैंक, यूको बैंक और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया शामिल है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार बिना देरी के आवेदन भर सकते हैं, क्योंकि आवेदन भरने की प्रक्रिया बीते दिन से ही शुरू हो गई है, जो कि 23 नवंबर तक जारी रहने वाली है। इंटर परीक्षा के लिए छात्राओं को मिलेगी 4 साल की छूट। मैट्रिक आने के बाद अगर कोई छात्रा आगे इंटर में एडमिशन उसी साल नहीं ले पाती हैं तो उसे दोबारा अगले साल रजिस्ट्रेशन करने का मौका Bihar सरकार देने जा रही है। Bihar बोर्ड में मैट्रिक की परीक्षा देकर पढ़ाई छोड़ने वाली छात्राओं को आगे की पढ़ाई करने के लिए विशेष मौका देने के इरादे से Bihar सरकार ने यह फैसला लिया है, जिसके तहत 2020 में मैट्रिक करने के बाद पढ़ाई छोड़ने वाली छात्राओं को 2023 की इंटर परीक्षा में शामिल होने का मौका दिया गया है। ऐसे में अगर छात्रा चाहे तो स्वतंत्र विद्यार्थी के द्वारा इंटर के 2021-23 सत्र में रजिस्ट्रेशन करवा सकती है। गौर करने की बात यह है कि Bihar सरकार की तरफ से मैट्रिक करने के बाद अगर कोई छात्र आगे इंटर में एडमिशन उसी साल नहीं ले पाता तो उसे दोबारा अगले साल रजिस्ट्रेशन करने का मौका दिया जा रहा है। वहीं अगर हम छात्र की बात करें तो लड़कों को यह छूट सिर्फ 3 साल के लिए दी गई है।
भारत और नेपाल के बीच शुरू हुई बस सेवा। लंबे इंतजार के बाद भारत यानी कि बिहार से नेपाल के बीच में फिर से बस सेवा की शुरुआत हो गई है। करीब 22 महीने बाद फिर से बस सेवा की शुरुआत होने के बाद यात्रियों में काफी उत्साह देखने को मिला। patna में BSRTC के प्रशासक ने हरी झंडी दिखाकर नेपाल के लिए बस को रवाना किया है। कोविड-19 के कारण मैत्री बस सर्विस सेवा फरवरी 2020 से बंद हो गई थी, जिससे बिहार से नेपाल जाने वालों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। नेपाल सरकार की तरफ से काठमांडू से patna के लिए बस सेवा की शुरुआत मंगलवार से ही कर दी गई। कागजी खानापूर्ति के बाद बिहार से चलने वाली बसों का आदेश 1-2 दिन में लंबित हो गया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि कोविड-19 के कारण 20 फरवरी 2020 से नेपाल के काठमांडू और जनकपुर के लिए बस सेवाओं को बंद कर दिया गया था, लेकिन अब स्थिति सामान्य होने के बाद फिर से बस सेवा की शुरुआत की गई है। बिहार के nalanda जिले में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। संभवतः भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय nalanda बिहार में घूमने के लिए एक महत्वपूर्ण स्थल है। ऐसा माना जाता है कि अंतिम और सबसे प्रसिद्ध जैन तीर्थकर महावीर ने यहाँ 14 मानसून सीजन बिताए थे। कहा जाता है कि बुद्ध ने nalanda में आम के बाग के पास भाषण दिया था। इस शिक्षा केंद्र की ख्याति इस हद तक थी कि प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेन सोंग ने यहाँ का दौरा भी किया और यहाँ कम से कम वो 2 साल तक रहे। यहाँ तक कि इस स्थान की महिमा ऐसी थी कि एक अन्य प्रसिद्ध चीनी यात्री आई सिंह nalanda में लगभग 10 वर्षों तक रहे। आज nalanda के अधिकांश हिस्से खंडर में पड़े हैं, लेकिन यह जगह निश्चित रूप से देखने लायक है। बिहार में पेट्रोल हुआ लगभग 8 रुपए सस्ता। बिहार वासियों को दीपावली के मौके पर बड़ी राहत मिली है, जिसके तहत केंद्र सरकार की तरफ से पहले तो पेट्रोलियम पदार्थों पर टैक्स कम करने की घोषणा की गई, जिसके बाद बिहार की नीतीश सरकार ने भी पेट्रोल और डीजल पर वैट को कम करने का ऐलान कर दिया है, जिसको लेकर पूर्व वित्त मंत्री और भाजपा सांसद सुशील कुमार मोदी ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा, केंद्र सरकार की तरफ से पेट्रोल और डीजल में टैक्स कम किए जाने के बाद बिहार सरकार ने भी वैट कम करने का निर्णय लिया है, जिसके तहत सरकार की तरफ से पेट्रोल पर 1.30 रुपए और डीजल पर 1.90 रुपए वैट कम करने का फैसला लिया गया है। यह छूट केंद्र सरकार की एक्साइज ड्यूटी में 5 और 10 रुपए की कटौती के बाद आया है। बिहार सरकार के फैसले के बाद बिहार के लोग पेट्रोल 6.50 रुपए और डीजल 11.90 के लगभग सस्ता ले सकेंगे। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे चंदन विश्वास की। चंदन विश्वास का जन्म आज ही के दिन बिहार की राजधानी patna में साल 1985 को हुआ था। चंदन विश्वास एक बंगाली एडवेंचर स्पोर्ट्स कर्मी और ट्रैवल राइटर है। वो सोलो ट्रांस हिमालय साइकिलिंग अभियान पूरा करने वाले पहले व्यक्ति बने। विश्वास ने 2010 में एडवेंचर स्पोर्ट्स शुरू किया था। वो पर्वतारोहण, रॉक क्लाइंबिंग और माउंटेन साइकिलिंग में भी शामिल है। Biswas solo trans Himalaya cycling अभिनय को सफलतापूर्वक पूरा करने वाले पहले व्यक्ति थे। फरवरी 2017 से जुलाई 2017 तक उन्हें 153 दिन लगे थे। इस यात्रा में विश्वास ने बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और भारत के देशों में फैले 6249 किलोमीटर साइकिल चलाई थी।
CISF की तर्ज पर Bihar में होगा BISF। औद्योगिक क्षेत्रों की सुरक्षा के लिए CISF को लगाया गया है। इसी के तर्ज पर Bihar में जल्द ही BISF को लगाया जाएगा। इसको लेकर 2698 पदों का सृजन किया गया है, जो कि Bihar विशेष सशस्त्र पुलिस के अंतर्गत काम करेगा। ज्ञात हो, वर्तमान में बदलते ट्रेड रैंक और कंप्यूटरीकरण आदि के बाद बदलती जरूरत को देखते हुए 2698 में से 2428 पदों का पुनर्नामांकन कर स्वीकृति प्रदान की गई है। इसके साथ ही Bihar औद्योगिक सुरक्षा बल को की दो वाहिनियों का मुख्यालय भी तय कर दिया गया है। पहली वाहिनी का मुख्यालय डुमरांव स्थित Bihar विशेष सशस्त्र पुलिस 4 और दूसरी वाहिनी का मुख्यालय बेगूसराय स्थित Bihar विशेष सशस्त्र पुलिस 8 का परिसर होगा। patna डीएम ने छठ घाटों का किया निरीक्षण। patna डीएम ने छठ घाटों का निरीक्षण करने का काम किया है। इस दौरान उन्होंने घाटों पर छठ को लेकर की जा रही तैयारियों का जायजा लिया। बाद उन्होंने दावा किया है कि सभी घाट पर्व के लिए पूरी तरीके से तैयार हो गए हैं। लगभग किसी भी तरह की कोई परेशानी छठ व्रतियों को नहीं होनी चाहिए, इस पर फोकस किया जा रहा है। इससे पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कई मंत्रियों के साथ स्टीमर के रास्ते नासरीगंज से कंगन घाट तक गंगा घाटों का निरीक्षण किया था, जिसके बाद बीते दिन छठ घाटों पर हो रहे काम को जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने patna नगर निगम पदाधिकारियों के साथ मुआयना किया। इस दौरान डीएम को जहां भी कुछ कमी दिखी वहां तुरंत निगम के प्रशासक को व्यवस्था दुरुस्त करने का आदेश दिया। जिसके बाद मीडिया को संबोधित करते हुए जिलाधिकारी patna ने बताया कि छठ पूजा को लेकर सभी गंगा घाटों पर व्यवस्था दुरुस्त कर दी गई है। 48 घंटे बाद बदलेगा मौसम का मिजाज। ग्रामीण इलाकों में सुबह और रात में कुहासा दिखाई देने लगा है। हालांकि प्रदेश का मौसम अगले 48 घंटे में सामान्य बने रहने के आसार है। मौसम विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। बुधवार को दिन में पछुआ का प्रवाह कम होने से प्रदेश का मौसम सामान्य बना रहा। मौसम विज्ञानियों की माने तो मानसून बाद प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ का आगमन विशेष रूप से होता है, जिसके प्रवाह से कोहरा, शीतलहर और बारिश होती है। इस दौरान पश्चिमी विक्षोभ का प्रवाह नहीं है, जिसके कारण प्रदेश का मौसम शुष्क बना है। बीते दिन सीएम नीतीश ने हर्षोल्लास के साथ मनाई दिवाली। बीते दिन सीएम नीतीश ने दिवाली का त्योहार बेहद ही हर्षोल्लास के साथ मनाया। मुख्यमंत्री आवास में नीतीश कुमार ने खुद दिए जलाए। इस मौके पर उनके बेटे निशांत के साथ साथ कई मंत्री भी नजर आए। मुख्यमंत्री के परिवार के दूसरे सदस्य भी दिवाली के मौके पर वहीं मौजूद थे। उनके भाई भी अपने परिवार के साथ दिवाली के मौके पर मौजूद रहे। इसके पहले मुख्यमंत्री नीतीश ने बीती सुबह ही ट्वीट करके प्रदेशवासियों को दिवाली की बधाई दी थी। मुख्यमंत्री ने अपने बधाई संदेश में कहा कि प्रकाश पर्व दीपावली की हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। पेट्रोल के बाद अब बिजली भी होगी सस्ती। दिवाली के मौके पर बिहारवासियों को बड़ी सौगात मिली है, जिसके तहत पेट्रोल के दाम को कम कर दिया गया है। बिहार सरकार की तरफ से वैट में कमी के फैसले से ही Bihar में पेट्रोल के दाम कम हो गए हैं, जिसके बाद अब बिजली भी सस्ती होने का अनुमान लगाया जा रहा है, क्योंकि टैरिफ और स्लैब में नीतीश सरकार बदलाव करने पर विचार कर रही है। विभाग इस मसले पर बिजली कंपनियों से बात कर रही है। टैरिफ और स्लैब में बदलाव के लिए सरकार बिहार विद्युत विनियामक आयोग की सहमति लेने पर प्रयास कर रही है। ऊर्जा विभाग के सचिव सह CMD Sanjeev हंस ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि अभी 90 श्रेणियों में टैरिफ है, हम लोग इसको कम करने 3 दर्जन तक लाने का प्रयास कर रहे हैं।
madhubani के धीरेन्द्र की कला के राष्ट्रपति भी हुए मुरीद। Bihar में प्रतिभाओं की गिनती करने लगे तो शायद गिनती कम पड़ जाएगी, लेकिन प्रतिभाओं की कमी नहीं होगी। इसी कड़ी में एक और प्रतिभावान व्यक्ति का नाम इन दिनों सुर्खियों में बना हुआ है। madhubani जिले के पंडोल प्रखंड के रामपुर गांव के धीरेन्द्र कुमार ने सिक्की कला को नई पहचान दिलाई है। सिक्की कला में काम करने के लिए धीरेन्द्र को राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय सम्मान भी मिले हैं। धीरेन्द्र कुमार अपने पूरे परिवार के साथ सिक्की कलाकृति बनाते हैं। उन्होंने गाँव की महिलाओं को काम सिखाया है। बड़ी संख्या में महिलाएं सिक्की कला से जुड़ी हैं, जिससे उन्हें काम भी मिला है। इससे महिलाएं भी आत्मनिर्भर बनी हैं। अपनी कला को लेकर धीरेन्द्र कुमार का कहना है कि मैंने सीता स्वयंवर थीम पर कलाकृति बनाई थी, जिसे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को भेंट किया गया। सिक्की कला के क्षेत्र में करियर बनाने की प्रेरणा मुझे अपने पिता जगत नारायण दास से मिली। मैंने मिथिला पेंटिंग स्टाइल में कई सिक्की कलाकृति बनाई है, जिसे काफी पसंद किया गया। Bihar के कई बिल्डरों पर सख्ती का जारी हुआ एक और फरमान। अब से रेरा में निबंधित जिन परियोजनाओं के नक्शे या प्लान की वैधता खत्म हो चुकी है या खत्म होने वाली है, उन्हें निबंधन का विस्तार तभी मिलेगा जब प्रमोटर ये सबूत देंगे कि उन्होंने नक्शे या प्लान की पुनः वैधता के लिए संबंधित प्लानिंग अथॉरिटी से आवेदन कर दिया है। इसके लिए Bihar real estate regulatory authority ने निबंधन विस्तार को लेकर महत्वपूर्ण गाइडलाइन जारी की है। इस नए नियम के बाद संबंधित प्रमोटर को अंतरिम रूप से 3 महीने की अवधि के लिए निबंधन विस्तार दिया जाएगा। फिर से स्वीकृत नक्शा देने पर निबंधन विस्तार मिलेगा और ऐसा नहीं करने पर उनके रेरा निबंधन को स्थगित कर दिया जाएगा। मालूम हो कि Bihar में जमीन की कीमत बढ़ने के बाद कंस्ट्रक्शन कंपनियां फर्जीवाड़ा करने लगी थी, जिसके बाद ही यह निर्णय लिया गया है। अब कम किराए में करिए अयोध्या, वैष्णो देवी से लेकर वृंदावन तक की यात्रा। अगर आप भी भारत के प्रमुख तीर्थ स्थलों की यात्रा कम पैसे में करना चाहते हैं तो आपके लिए ये काम की खबर है। Bihar के विभिन्न स्टेशनों से होते हुए उत्तर भारत क्षेत्र वैष्णो देवी, हरिद्वार, अयोध्या, अमृतसर, वृंदावन समेत कई तीर्थ स्थलों की यात्रा के लिए रेलवे ने खास व्यवस्था की है, जिसके तहत ये यात्रा महज 11,500 के आसपास में लगभग आसानी से हो जाएगी। Indian railway catering and tourism corporation limited यह सुविधा रेल यात्रियों को उपलब्ध करवाने जा रहा है। इसके लिए टूरिज्म विभाग भी सहयोग कर रहा है। IRCTC के क्षेत्रीय प्रबंधक राजेश कुमार ने प्रेस वार्ता कर बताया कि टूरिज्म विभाग और रेलवे संयुक्त रूप से कम पैसे में लोगों को तीर्थ यात्रा करा रही है। प्रति यात्री केवल 11,340 किराया लगेगा, जो कि 11 रात और 12 दिन की यात्रा के दौरान तीर्थ यात्रियों को रहने, खाने और प्रमुख स्थल तक ले जाने और लाने की जिम्मेदारी निर्वहन करेगी। 25 नवंबर को ट्रेन रक्सौल से दानापुर और बक्सर के रास्ते वैष्णव देवी को जाएगी। 67वीं BPSC में आवेदन करने की बढ़ी अंतिम तारीख। BPSC की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए अहम सूचना। Bihar लोक सेवा आयोग ने 67वीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में आवेदन करने की अंतिम तारीख बढ़ा दी है, जिसके तहत अब इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अभ्यर्थी 19 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इससे पहले आवेदन की अंतिम तारीख 5 नवंबर थी। इसके साथ ही अभ्यर्थियों को अगर कोई परेशानी है तो पूरी जानकारी और ऑनलाइन आवेदन के लिए आयोग की वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर संपर्क कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, इस प्रतियोगिता परीक्षा में 5 लाख से ज्यादा अभ्यर्थियों के शामिल होने की उम्मीद है।
Bihar के ग्रामीण इलाकों का भी होगा शहरीकरण। Bihar के नीतीश सरकार ने ग्रामीण इलाकों की तस्वीर बदलने का बेड़ा उठाया है, जिसके तहत ही सरकार ने तय किया है कि Bihar के 20 जिलों के ग्रामीण इलाकों में वो तमाम सुविधाएं लाई जाएंगी जो शहरी इलाके में होती हैं। जानकारों की माने तो Bihar सरकार की योजना अगर धरातल पर उतर गई तो Bihar का न सिर्फ विकास तेजी से होगा बल्कि शहरीकरण भी तेजी से होगा। इसके साथ ही ग्रामीण इलाकों की तस्वीर भी बदल जाएगी। इसको लेकर अपर मुख्य सचिव संजय कुमार की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार 20 जिलों में शहरीकरण योजना को मंजूरी दे दी गई है, जिसके तहत शहरों के निकट के ग्रामीण इलाकों को भी शहरी सुविधाओं से युक्त किया जाएगा। Patna कोलकाता एक्सप्रेस वे पर फर्राटा भरेंगी गाड़ियां। Bihar की राजधानी patna से पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता की यात्रा आने वाले समय में सुगम होने वाली है, जिसके तहत भारत माला फेज 2 प्रोजेक्ट के तहत Bihar में सड़कों का जाल बिछाने की योजना बनाई जा रही है, जिसके तहत patna कोलकाता एक्सप्रेसवे बनाने का भी प्रस्ताव है। 450 किलोमीटर लंबे इस एक्सप्रेसवे को बनाने में 17,900 करोड़ खर्च होने का अनुमान है। फिलहाल इस प्रस्ताव पर विचार किया जा रहा है। patna से कोलकाता तक एक्सप्रेस बन जाने से लाखों की तादाद में लोगों को सुविधा होगी, खासकर व्यापारी वर्ग को काफी सहूलियत मिलेगी। तेल की कीमतों में कमी करते ही केंद्रीय मंत्री ने राहुल गांधी को किया चैलेंज। पेट्रोल डीजल के बढ़ते दाम को लेकर Bihar समेत देश भर की राजनीति काफी ज्यादा गर्म थी, जिसके बाद जानकार यही मान रहे हैं कि भाजपा उपचुनाव में कई जगहों पर इसीलिए हारी क्योंकि लोग महंगाई के फैसले को अस्वीकार कर रहे हैं। इसी बीच नरेंद्र मोदी की तरफ से पेट्रोल डीजल के दाम में कटौती करने की खबर आने के बाद अब केंद्र की तरफ से राहुल गांधी को चैलेंज किया गया है, जिसके तहत Bihar के बड़बोले नेता गिरिराज सिंह ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि दीपावली पर प्रधानमंत्री ने पेट्रोल में 5 रुपये और डीजल की कीमतों में कटौती करने का फैसला लिया है। ये फैसला ऐसे समय में लिया गया है जब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में क्रूड ऑयल की कीमतों में हर दिन बढ़ोतरी हो रही है। मैं राहुल गांधी को कहना चाहता हूं कि प्रधानमंत्री ने अपनी तरफ से पहल कर दी है, अब आपकी बारी है, अपने मुख्यमंत्रियों को यह निर्णय दे कि वो वैट की दरों को कम करें। Bihar में संपूर्ण रूप से बंद होने के बावजूद भी लोगों की जान जाने पर तेजस्वी ने उठाए सवाल। Bihar सरकार अपने चुनावी वादे में शराबबंदी का जिक्र करती रही है, लेकिन हकीकत इससे परे है। लगातार इसका सेवन करके जान गंवाने वालों की खबरें सामने आती रहती है। इसी कड़ी में हाल ही में पश्चिम चंपारण में 7 लोगों की संदिग्ध हालत में जान जाने की खबर भी सामने आई थी। उसके बाद से ही सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। इसी को लेकर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने सीएम नीतीश पर निशाना साधते हुए कहा कि मुख्यमंत्री को इस बात का जवाब देना चाहिए कि Bihar में शराबबंदी का मतलब क्या है, जब इतने लोगों की जान गलत शराब से जा रही है। muzaffarpur में 5 दिन पहले 10 लोगों की जान गई, पिछले 2 दिनों में गोपालगंज में 20 लोगों की जान गई, बेतिया में 13 लोगों की जान गई। इन जान गंवाने वाले व्यक्तियों के जिम्मेवार क्या मुख्यमंत्री सह गृहमंत्री नीतीश कुमार नहीं है? लालू प्रसाद यादव है नॉन रेजिडेंट बिहारी। Bihar विधानसभा उपचुनाव में आए परिणाम के बाद जहां जदयू गदगद है, वहीं दूसरी तरफ राजद परिवार में शांत वातावरण देखने को मिल रहा है। इसी बीच तबीयत खराब होने के कारण राजद के मुखिया लालू प्रसाद यादव भी तेजस्वी, मीसा भारती और राबड़ी देवी के साथ दिल्ली रवाना हो गए हैं। इसके बाद Bihar में हमलेबाजी का सिलसिला शुरू हो गया है, जिसके तहत जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने लालू प्रसाद यादव को साइबेरियन पक्षी कहते हुए कहा कि साइबेरिया में जब बहुत ठंड पड़ती है तब साइबेरियन बर्ड हिंदुस्तान में प्रवास करने लगते हैं और जैसे ही यहाँ का मौसम बदलने लगता है वो वापस चले जाते हैं। ठीक उसी तरह लालू परिवार भी है। ललन सिंह ने लालू परिवार को NRB यानी कि नॉन रेजिडेंट बिहारी भी बताया। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने 1961 में न्यूयॉर्क की यात्रा की। भारत तथा रूस ने 2001 में अफगान सरकार में तालिबान की भागीदारी नामंजूर की। 1556 में हुए पानीपत के दूसरे युद्ध में मुगल शासक अकबर ने हेमू को हराया। हिंदी फिल्म निर्माता निर्देशक BR Chopra का 2008 में निधन। भारत के ऐसे विलक्षण कलाकार भूपेन हजारिका का 2011 में निधन हुआ था। महान स्वतंत्रता सेनानी चितरंजन दास का 1870 में आज ही के दिन जन्म हुआ था। क्या विराट कोहली को महेंद्र सिंह धोनी की नहीं सुनने की चुकानी पड़ी है कीमत? ICC T20 विश्व कप में भारतीय टीम ने अब तक की सबसे निराशाजनक शुरुआत की। पहले दो मैच में टीम इंडिया को बड़ी हार मिली और पहले मैच में पाकिस्तान की टीम ने 10 विकेट की करारी मात दी, जिसके बाद न्यूजीलैंड की टीम 8 विकेट से बड़े अंतर से हराया और जिसके बाद भारतीय ओपनर गौतम गंभीर ने विराट कोहली के एक मैच के बाद प्लेइंग 11 में बड़े बदलाव के फैसले पर सवाल उठाया था। उन्होंने ये भी साफ किया कि महेंद्र सिंह धोनी का सुझाव बिल्कुल भी नहीं हो सकता, क्योंकि पाकिस्तान के खिलाफ पहला मैच हारने के बाद कप्तान कोहली ने न्यूजीलैंड के खिलाफ दूसरे मैच में ऐसे बदलाव किए जिसने टीम की नैया डुबो दी। गौतम गंभीर ने हाल ही में एक अंग्रेजी अखबार को दिए इंटरव्यू में कहा कि MS Dhoni के साथ काफी लंबे वक्त तक काम मैंने किया है, उनके साथ मैंने खेला है और इसे अच्छे से समझते हैं कि वो कभी भी टीम में तुरंत बदलाव करने के पक्ष में नहीं रहते हैं। मुझे तो लगता है कि कोचिंग स्टाफ में कोई भी कोहली की बात को चुनौती नहीं दे सकता। व्हाट्सएप वेब में मिलेगा मोबाइल ऐप का मजा। WhatsApp web work from home कर रहे यूजर के लिए बहुत काम आ रहा है। इस वक्त कंपनी इस ऐप को जो वेब वर्जन ऑफर कर रही है उसे मोबाइल ऐप के मुकाबले थोड़ा कम फीचर मिलते हैं। हालांकि अब कंपनी ने इसमें बड़ा बदलाव करने का फैसला कर लिया है। रिपोर्ट्स की माने तो व्हाट्सएप वेब में आने वाले दिनों में यूजर को बेहतर प्राइवेसी ऑप्शन मिलने की उम्मीद है। WA beta info के अनुसार व्हाट्सएप अपने वेब ऐप के एक बीटा वर्जन की टेस्टिंग कर रहा है ताकि यूजर को और बेहतर प्राइवेसी ऑप्शन दिए जा सके। कंगना रनौत ने शेयर किया करण जौहर की इंसल्ट वाला वीडियो। कंगना रनौत ने कई बार करण जौहर को निशाने पर लेने का काम किया है। उन्होंने एक पुराना वीडियो शेयर किया है जिसमें वो अवार्ड शो में करण को इग्नोर करती नजर आ रही हैं। ये वीडियो 2007 का है। उस वक्त कंगना बॉलीवुड में नहीं थी। वीडियो शेयर करके कंगना ने ये बात मानी है कि उनका एटीट्यूड शुरू से ही खराब रहा है। कंगना के फैन पेज पर जिस तरह से यह वीडियो वायरल हो रहा है, यह वीडियो फिल्मफेयर अवार्ड शो का है। इसको करण जौहर होस्ट करते दिखे। करण अनाउंस करते हैं यह अवार्ड पब्लिक पोल से डिसाइड किया गया है और इससे मैं पिछले 3 साल से जीत रहा हूं। इसके बाद कंगना विनर घोषित की जाती है और स्टेज पर ट्रॉफी लेती दिखती है।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है मनीष मोहरा, विजय कुमार, राजेश कुमार, GK plus, Akhilesh Yadav, Shankar Mukhiya, Shyam Kumar, Mahi Anand, Santosh Kumar, Amarendra Kushwaha, Prabhat Kumar, Divyanshu Kumari, Durga Prasad, Nunnu Kumar. इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, बिहार में पेट्रोल के दाम कम होने के फैसले से आप संतुष्ट हैं या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।